चलिए एक टिपिकल पत्ती की संरचना से परिचित होने के बाद अब किसी भी पौधे में पत्तियों के कार्य को जानने का प्रयास करते हैं। क्या आपको इसका प्राथमिक और सबसे जरूरी काम याद है? जी हां, हम फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया से परिचित हैं। लेकिन इस प्रक्रिया में पत्तियां कैसे मदद करती हैं, चलिए देखते हैं। पत्तियां वो जगह है जहां फोटोसिंथेसिस होता है। इस प्रक्रिया में बहुत सी चीजें भाग लेती हैं, पानी, कार्बन डाइऑक्साइड और सबसे जरूरी है धूप। कार्बन डाइऑक्साइड और पानी इसमें मुख्य सामग्री हैं। जब सबसे जरूरी क्लोरोफिल नामक हरे रंग का पिगमेंट उसमें मौजूद हो। और हम पहले से ही जानते हैं कि क्लोरोफिल पत्तियों में मौजूद होता है। जी हां, यही वजह है कि पत्तियों को पौधे की रसोई कहा जाता है। एक ऐसी जगह जहां धूप की मौजूदगी में खाना तैयार किया जाता है। फोटोसिंथेसिस के अलावा एक और जरूरी काम है जो पत्तियां करती हैं। इसे ट्रांसपीरेशन कहते हैं। यह प्रक्रिया क्या हो सकती है? मनुष्य पसीना निकालते हैं त्वचा के माध्यम से अतिरिक्त पानी को निकालने के लिए और शरीर को ठंडा करने के लिए। इसी तरह पौधे भी ट्रांसपीरेशन करते हैं। तो ट्रांसपीरेशन वो प्रक्रिया है जिसके जरिए पौधे भाप के रूप में अतिरिक्त पानी को बाहर निकालते हैं। तो ट्रांसपीरेशन में कौन सा हिस्सा भाग लेता है? कोई अंदाजा? स्टोमाटा नाम के बारीक पोर्स इस प्रक्रिया को अंजाम देते हैं। हम पहले ही देख चुके हैं कि गैसेस की अदला बदली के लिए स्टोमाटा जिम्मेदार है। इसका मतलब है कि इन पोर्स से पानी की भाप भी बाहर निकलती है। इन दोनों प्रमुख कार्यों को जानने के बाद क्या आप हमें बता सकते हैं कि क्या पत्तियों का और कोई काम भी है? क्या सभी पौधों में पत्तियां एक समान होती हैं या वो किसी दूसरे कामों के लिए परिवर्तित की जाती हैं? चलिए इन सवालों के जवाब आगे देखते हैं।